नमस्ते, प्रणाम। मैं मीनाक्षी जैन स्वागत करती हूँ आपका चैनल मीनाक्षी जैन पर। ये वीडियो है mythology quiz का पार्ट नाइन, जिसमें सभी क्वेश्चंस रामायण पर हैं। इससे पहले माइथोलॉजी के पार्ट फोर और पार्ट फाइव में स्पेशली रामायण के ही क्विज शामिल है और बाकी के सभी माइथोलॉजीज के वीडियो में पुराणों से रिलेटेड सभी क्वेश्चन एंड आंसर मिक्स्ड शामिल है।
फर्स्ट क्वेश्चन, रामायण के रचयिता जिन्हें आदि कवि भी जाना जाता है, उनकी जयंती कब मनाई जाती है? When is the birth anniversary of the author of Ramayana celebrated? Who is also known as Adi Kavi?
Options हैं A Ashwin Purnima, B Shravan Purnima, C Ashadh Purnima, D Vaishakh Purnima. तो रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि, जिन्हें आदि कवि भी जाना जाता है, उनकी जयंती अश्विन पूर्णिमा को मनाई जाती है। तो right answer option A Ashwin Purnima. Hindu calendar में पूर्णिमा शुक्ल पक्ष के अंत में आती है और अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की दशमी को दशहरा या विजयादशमी भी मनाई जाती है। मैं आपको दोनों दिवस इसलिए साथ में बताती हूँ ताकि एक तिथि भी अगर याद हो तो दूसरी याद रखने में ज़्यादा सुविधा होती है। यानी वाल्मीकि जयंती दशहरा या विजयादशमी के पाँच दिन बाद आती है। और इन बाकी के ऑप्शंस में जो भी पूर्णिमा बताई है उन पर आने वाले पर्व या दिवस मैं बता देती हूँ। जैसे रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि की जयंती अश्विन पूर्णिमा को है, उसी तरह महाभारत के रचयिता वेद व्यास की जन्मतिथि आषाढ़ पूर्णिमा,
जिसे गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है,
और श्रावण पूर्णिमा, जिसे साधारण भाषा में सावन पूर्णिमा कहते हैं, उस दिन रक्षाबंधन पर्व मनाया जाता है। और वैशाख पूर्णिमा को भगवान बुद्ध की जयंती बुद्ध पूर्णिमा मनाई जाती है। तो ध्यान से याद रखिए, वाल्मीकि जयंती अश्विन पूर्णिमा और आषाढ़ पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा यानी महर्षि वेदव्यास की जयंती, श्रावण पूर्णिमा को रक्षाबंधन और वहीं वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा मनाई जाती है यानी बुद्ध जयंती। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामायण के अनुसार मिथिला के राजा जनक की पत्नी का नाम क्या था?
According to the Ramayana, what was the name of the wife of Mithila king Janak?
Options है A Janaki, B Sunaina, C Maithili, D Vaidehi. तो राजा जनक देवी सीता के पिता थे।
और उनकी पत्नी यानी रामायण में सीता की माँ का नाम सुनैना। तो right answer option B Sunaina, राजा जनक की पत्नी या सीता की माँ सुनैना। और बाकी के अन्य तीन ऑप्शंस में भी सीता के ही अन्य नाम हैं। जनक की पुत्री होने के कारण उन्हें जानकी, मिथिला की राजकुमारी होने के कारण मैथिली और विदेह राज्य की राजकुमारी होने के कारण वैदेही। जनक की पुत्री होने के कारण सीता को जानकी के अलावा जनक सुता और जनक आत्मजा, जनक नंदनी आदि नामों से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, रामायण के अनुसार जब भगवान राम किष्किंधा पहुंचे तब वहां का शासक कौन था? According to the Ramayana, who ruled the kingdom of Kishkindha when Lord Ram arrived there? और ऑप्शंस हैं A Sugriva, B Nishad Guha, C Vali, D Yudhajit. तो जब भगवान राम किष्किंधा पहुंचे तब वहां के शासक वाली थे, जो सुग्रीव के बड़े भाई भी थे। तो right answer option C Vali. और राम द्वारा वाली वध के पश्चात किष्किंधा के शासक बने सुग्रीव। और ये निषाद राजगुह जो भगवान राम के गुरु आश्रम के मित्र थे, ये श्रृंगवेरपुर के शासक थे, श्रृंगवेरपुर। और ऑप्शन डी में युधाजित, ये केकई राज्य के शासक राजा अश्वपति के पुत्र थे। राजा अश्वपति दशरथ की रानी केकई के पिता थे, यानी भरत के नाना थे। और युधाजित रानी केकई के भाई और दशरथ पुत्र भरत के मामा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन,
रामायण के अनुसार इनमें से कौन लक्ष्मण और उर्मिला के पुत्र थे? According to the Ramayana, who of them was the son of Lakshman and Urmila? और ऑप्शंस हैं A Taksh Pushkal, B Lav Kush, C Angad Chandraketu और डी सुबाहु शत्रुघाती। तो हम सब जानते हैं लव कुश राम और सीता के पुत्र थे और इनमें से लक्ष्मण और उर्मिला के पुत्र थे अंगद और चंद्रकेतु। तो right answer option C Angad और चंद्रकेतु लक्ष्मण और उर्मिला के पुत्र थे। और ये तक्ष और पुष्कल भरत और मांडवी के पुत्र थे। वहीं सुबाहु और शत्रुघाती शत्रुघ्न और श्रुतकीर्ति के पुत्र थे। एक बार फिर ध्यान दीजिए, तक्ष, पुष्कल, मांडवी और भरत के पुत्र थे। लवकुश राम और सीता के पुत्र थे। अंगद और चंद्रकेतु उर्मिला और लक्ष्मण के पुत्र थे। वहीं सुबाहु और शत्रुघाती श्रुतकीर्ति और शत्रुघ्न के पुत्र थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, रामायण के अनुसार राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न की इकलौती बहन कौन थी? According to the Ramayana, who was the only sister of Ram, Laxman, Bharat and Shatrughan? और ऑप्शंस हैं A Arundhati, B Anusuiya, C Dhanyamalini, D Shanta. तो राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न की इकलौती बहन थी शांता, जो राजा दशरथ की इकलौती पुत्री थी। शांता राजा दशरथ और कौशल्या की पुत्री थी। तो right answer option D Shanta. और ये शांता राजा दशरथ और कौशल्या की पुत्री ऋषि श्रृंगी की पत्नी थी, ऋषि श्रृंगी की।
इन्हीं ऋषि श्रृंगी के नेतृत्व में राजा दशरथ ने पुत्र कामेष्टि यज्ञ संपन्न किया था। शांता जिस तरह ऋषि श्रृंगी की पत्नी थी, वैसे ही अरुंधति ऋषि वशिष्ठ की पत्नी थी और अनुसुईया ऋषि अत्रि की पत्नी का नाम था और धन्यमालिनी रावण की एक पत्नी का नाम है। ये ऋषि वशिष्ठ दशरथ के चारों पुत्रों के गुरु थे और राजकुल गुरु भी थे। वनवास काल के समय जब राम, लक्ष्मण और सीता सहित ऋषि अत्रि के आश्रम पहुंचे थे, तब सती अनुसुईया, जो ऋषि अत्रि की पत्नी थी, सीता को दिव्य आभूषण और वस्त्र दिए थे। तो ये इन्फॉर्मेशन याद रखिएगा कि सीता को दिव्य वस्त्र और आभूषण किसने दिए थे। Who gave divine clothes and jewellery to Sita? तो सती अनुसुईया ने ही सीता को दिव्य वस्त्र और आभूषण, डिवाइन क्लोथ्स और ज्वेलरी दी थी, और जिनके पति ऋषि अत्रि थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, रामायण में मेघनाद और अक्षय कुमार का आपस में क्या रिश्ता था? What was the relationship between Meghnad and Akshay Kumar in the Ramayana? और ऑप्शंस हैं ए सगे भाई, बी सौतेले भाई, सी चाचा भतीजा, डी चचेरे भाई। Real brothers, half brother, uncle and nephew, cousin. तो मेघनाद, जिन्हें इंद्रजीत भी कहा जाता है, और अक्षय कुमार दोनों ही रावण और उनकी पटरानी मंदोदरी के ही पुत्र थे। इसीलिए न तो चचेरे भाई न सौतेले भाई, दोनों सगे भाई थे। तो राइट आंसर ऑप्शन ए सगे भाई, रियल ब्रदर्स। मेघनाद या इंद्रजीत का वध लक्ष्मण ने किया था, वहीं अक्षय कुमार का वध हनुमान जी ने किया था। जब सीता खोज के समय हनुमान जी अशोक वाटिका में पहुंचे, तब अक्षय कुमार का वध अशोक वाटिका में हनुमान जी ने किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, रामायण में चंद्रहास खड़ग यानी तलवार किसके पास थी? Who had Chandrahas Khadak sword in the Ramayana? और ऑप्शंस हैं A Meghnad, B Ravan, C Kumbhakarna, D Surpanakha. तो चंद्रहास खड़ग रामायण में रावण के पास थी, जिसे रावण ने भगवान शिव से प्राप्त की थी। तो right answer option B Ravan. और इसी चंद्रहास खड़ग से रावण ने गिद्धराज जटायु का पंख काटा था। रावण जब सीता हरण कर लंका ले जा रहे थे, तब गिद्धराज जटायु ने ही सीता को रावण से बचाने का प्रयत्न किया था और तब रावण ने जटायु का पंख चंद्रहास खड़ग से काटा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामायण के अनुसार ऋषि विश्वामित्र ने किस राजा के लिए नए स्वर्ग का निर्माण किया था? According to the Ramayana, for which king did Rishi Vishwamitra create a new swarga और हेवन? और ऑप्शंस हैं A Bhagirath, B Trishanku, C Sagar, D Dilip. तो ऋषि विश्वामित्र ने सूर्यवंश के जिस राजा के लिए एक नए स्वर्ग का निर्माण किया था वो थे राजा त्रिशंकु। त्रिशंकु सूर्यवंश या इक्ष्वाकु वंश के एक राजा थे, जिसे ऋषि विश्वामित्र ने सशरीर स्वर्ग भेजा था। देवराज इंद्र ने उन्हें स्वर्ग से वापस पृथ्वी की ओर धकेल दिया। नीचे गिरते हुए त्रिशंकु को बीच में ही लटकाकर ऋषि विश्वामित्र ने एक नए स्वर्ग का निर्माण किया था। तो right answer option B Trishanku. Trishanku का जन्म सूर्यवंश के या इक्ष्वाकु वंश के राजा पृथु के पुत्र सत्यव्रत के रूप में हुआ था। राजा सत्यव्रत या त्रिशंकु। राजा त्रिशंकु राम के पूर्वज हैं। राजा सत्यव्रत के पुत्र थे राजा हरिश्चंद्र, जो सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र के नाम से मशहूर हैं। और ऋषि विश्वामित्र पर तो इतने क्वेश्चन बन सकते हैं कि पूरा एक वीडियो भी कम पड़ जाए। अगर आप ऋषि विश्वामित्र पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करें, मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूंगी। और अब next and last question, Ramayana के अनुसार राजा भगीरथ ने पृथ्वी पर आने पर गंगा का प्रवाह कम करने का अनुरोध किससे किया? According to the Ramayana, whom did Raja Bhagirath request to reduce the flow of Ganga when she arrives on earth? और ऑप्शंस हैं A Shiv, B Himalaya, C Parvati, D Kartikeya. तो पुराणों के अनुसार गंगा को पृथ्वी पर सूर्यवंश के राजा भगीरथ के प्रयत्नों से लाया गया था और राजा भगीरथ ने पृथ्वी पर आने पर गंगा का प्रवाह कम करने का अनुरोध भगवान शिव से किया था। इसीलिए right answer option A Shiv. Video अगर ध्यान से देखा है तो वीडियो में दी जानकारी के आधार पर ही पूछे गए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट करें।
वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ सोशल ग्रुप्स पर भी शेयर करें। अपना फीडबैक कमेंट के माध्यम से मुझ तक पहुंचावें और निरंतर एजुकेशनल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें। Thanks a lot for watching this video.